नमस्कार दोस्तों, फिर से एक बार स्वागत है हमारे channel X Y Z video mukesh. दोस्तों तो हमारा चैनल है, है आपको सबको पता ही है, X Y Z video mukesh है। तो दोस्तों हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। दोस्तों हम आज को बताएंगे कि जो निर्देश जारी हुआ है अभी अभी अतिथि शिक्षकों को हटाने के लिए, तो उसमें क्या-क्या निर्देश दिया गया है दोस्तों, तो इसको चलते हैं। सबसे पहले वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों सरकारी यहाँ पे स्पष्ट लिखा हुआ है यहाँ पे ऊपर, सरकारी स्कूलों से अतिथि शिक्षकों को हटाने के निर्देश, ठीक है दोस्तों। सरकारी स्कूलों में जितने भी अतिथि शिक्षक हैं उनको हटाने का निर्देश जारी कर दिया गया है, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पे हम आपको नीचे दिखा दें, लोक शिक्षण, ठीक है दोस्तों, संचालन ने बीस सत्र में दिए निर्देश, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पे स्पष्ट लिखा हुआ है कि सरकारी स्कूलों में शिक्षकों के खाली पदों के विरुद्ध रखे गए अतिथि शिक्षकों को बीच सत्र में जिला शिक्षा अधिकारियों ने हटाने के निर्देश जारी किए हैं। तो इसका मतलब सीधा है कि सरकारी स्कूलों में जो शिक्षक नहीं थे, सरकारी शिक्षक नहीं, वहाँ पे अतिथि शिक्षकों को लिया जाता था, ठीक है दोस्तों, अतिथि शिक्षकों को लिया जाता था। वहाँ पे अतिथि शिक्षकों को अब हटाने का निर्देश जारी कर दिया गया है, ठीक है दोस्तों, निर्देश जारी कर दिया गया है। ज्ञात हो पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने चुनाव पूर्व अतिथि शिक्षकों की महापंचायत बुलाकर पूर्व से कार्यरत अतिथि शिक्षकों शिक्षकों को बाहर नहीं करने का आश्वासन दिया था। आपको पता ही होगा कि जो पूर्व मुख्यमंत्री थे शिवराज सिंह चौहान, शिवराज सिंह चौहान ने यह कहा था अतिथि शिक्षकों को कि किसी भी अतिथि शिक्षकों को हटाना हटाया नहीं जाएगा, उनकी उन्हें को वहीं पे रखा दिया जाए रखा जाएगा और उनकी जो ग्रुप ए बी सी जो भी हैं उसकी मतलब कि सैलरी में बढ़ोतरी की जाएगी, ठीक है दोस्तों। इस तरह से उन्होंने आश्वासन दिया गया था, आश्वासन दिया था। जिला शिक्षा अधिकारियों के आदेश के अनुसार लोक जिला शिक्षा के जो शिक्षा अधिकारी हैं उनके आदेश के अनुसार लोक संचालन से वीडियो कॉन्फ्रेंस में अतिथि शिक्षकों को स्कूल और पोर्टल से हटाने का निर्देश जारी किया गया है। पोर्टल से और स्कूल से हटाने का निर्देश जारी कर दिया है कि उन्होंने अतिथि जो जिला शिक्षा अधिकारियों ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू अतिथि शिक्षकों को हटाने का निर्देश जारी कर दिया है कि स्कूल से और पोर्टल से उनको हटा दिया जाएगा, ठीक है दोस्तों। आदेश में दिए गए और दोस्तों, यहाँ पे बताया गया है कि आदेश में कहा गया है कि नए शिक्षकों के आने पर उनके विषय के अतिथि शिक्षकों को निकाला जाएगा। यानी कि जो अतिथि शिक्षक हैं वहाँ पे लगे हुए हैं, उनके स्थान पर नए शिक्षक आ जाएँगे जो सरकारी होंगे और उनको, इनको हटा दिया जाएगा जो अतिथि शिक्षकों के रूप में कार्य कर रहे हैं। दोस्तों, हम आपको बता दें कि जब एक समय पे जो व्यवस्था फैल हुई थी, जो शिक्षकों की कमी हुई थी अपने मध्य प्रदेश में, जब शिक्षकों की कमी हुई थी, जब शिक्षकों के माध्यम से ही इसको शिक्षा को सुचारू रूप से जारी रखा था, क्योंकि जब एक समय ऐसा भी था कि सरकारी टीचर भी कम थे, फिर भी जो अतिथि शिक्षकों ने उनका साथ दिया था, अतिथि शिक्षकों बन के वहाँ पे बन के गए और वहाँ पे उनको जो शिक्षा व्यवस्था को सुचारू रूप से चालू रखा तो बड़ा योगदान रहा था। जो atithi shikshak है उनका बहुत ही बड़ा योगदान रहा था। लेकिन आज क्या कर रहे हैं, बीच मझधार में ये छोड़ने की बात कर रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो इसमें उनको सरकार को क्या मालूम कि इसमें कितने घरों को, कितने घर बर्बाद हो सकते हैं। तो दोस्तों, आपको करना क्या है इसके बारे में हम डिटेल में बताएँगे, किस तरह से आपको क्या करना है और इसके बारे में आपको कहाँ जाना है। ठीक है दोस्तों, तो यह भी लड़ाई भी अपनी सरकार से होगी। ठीक है दोस्तों, जिस तरह से अभी अभी देखा होगा आपने कि जो अभी नियम चालू हुआ था एक्सीडेंट वाला, तो अभी अभी जो गाड़ी वाहनों ने किस तरह से जाम लगाया था, इसको रद्द करने के लिए इसी तरह से सरकार से उस चीज़ का प्रमाण मांगना होगा कि कभी कुछ कहते हो, अभी कुछ कह रहे हो। तो इस तरह से हम बताएँगे क्या करना है। तो दोस्तों, और यहाँ पे नीचे बता दें, शिक्षकों को निकाला जाएगा। दरअसल प्रदेश के स्कूलों में जिन विषयों पर atithi shikshak पढ़ा रहे हैं, पढ़ा रहे थे, उन पर नए शिक्षक नियुक्त हो गए हैं। दरअसल ये बात है कि जिन जो शिक्षक पढ़ा रहे थे atithi shikshak, उनके स्थान पर जिन विषय के पढ़ा रहे थे जिस atithi shikshak, उनके स्थान पर नए जो सरकारी टीचर हैं वो आ चुके हैं, वो मतलब नियुक्त हो चुके हैं आने वाले। इसलिए अतिथि शिक्षकों को हटाया जा रहा है। इसके चलते अतिथि शिक्षकों के समक्ष रोजी रोटी का संकट उत्पन्न हो गया है, लेकिन संयोजक ना करके निर्देश दिया गया है। तो दोस्तों, इस तरह से आपने देखा कि जो जिला शिक्षा अधिकारी हैं, उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग थ्रू किस तरह से जो निर्देश जारी किए हैं। तो दोस्तों, इसमें आप सबको पता ही होगा कि बहुत सारे घर लोगों के बर्बाद हो जाएँगे इसमें, क्योंकि तुम्हें पता ही होगा कि बहुत से atithi shikshak जो अभी भी लगे हुए थे और कई सालों से लगे हुए हैं। तो दोस्तों, आप सभी को मिलके भोपाल जाना है और जितने भी atithi shikshak हैं भोपाल जाने के भोपाल जाने के बाद वहाँ पे जो अपने मुख्यमंत्री हैं वर्तमान में, उनसे बात करनी है कि इसका निर्णय कीजिए, हमारे साथ इस तरह से अन्याय मत कीजिए। उसी तरह से चर्चा करेंगे, वहाँ पे बताएँगे कि हमारे साथ यह आश्वासन दिया गया था। अगर आपके पास कोई वीडियो क्लिप हो या कुछ भी हो, आप वहाँ पे गए थे एक समय पे जब वहाँ पे हुआ था, महापंचायत हुई थी, जब पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान थे, तब एक महापंचायत हुई थी कि हम किसी भी atithi shikshak को हटाएँगे नहीं। तो इस तरह से कोई भी क्लिप होगी, आपके पास वीडियो होगा या फिर जो भी आप वहाँ पे गए थे कुछ तो होगा, आप वहाँ दिखा सकते हैं किस तरह से हमको आश्वासन दिया गया था। अब बीच मझधार में इसको हमको छोड़ने का प्रयास किया जा रहा है, तो यह गलत है, ऐसा मत कीजिए। ठीक है दोस्तों, और इसी तरह से वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, यह ज़िंदगी का सवाल है, बहुत से टीचरों की ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी अतिथि शिक्षकों की। ठीक है दोस्तों, तो क्योंकि अतिथि शिक्षकों का हमारे मध्य प्रदेश में बहुत बड़ा योगदान रहा है, क्योंकि जब एक समय पर शिक्षकों की कमी थी फिर भी लेकिन अतिथि शिक्षकों ने वहाँ पे आके और उस स्थान को, उस विषय को आसानी से संभाला और जो शिक्षा व्यवस्था है उसको सुचारू रूप से चालू रखा। तो इसी तरह से उनका बहुत बड़ा योगदान रहा है और आज इस तरह से ये चर्चा कर रहे हैं। तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों। इसी तरह से वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। किसी भी खबर से रूबरू होने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।